नमस्कार दोस्तों, कमेंट बॉक्स में एक क्वेश्चन था कि सर Donelly chute की setting कैसे निकाली जाती है, इसका कोई फार्मूला हो तो बताइए। तो अभी एक जैसे चलिए हम लेते हैं बयासी सौ टी सी डी का अपना कोई प्लांट है, टी सी एच चल जाएगा, डिवाइड बाई ट्वेंटी फोर कर देंगे तो तीन सौ बयालीस T C H ton crushing per hour. चलिए अब आते हैं कि Donelly chute की setting के लिए तो एक फार्मूला पहले आप ये देखिए। Donelly chute की opening equal to fibre प्रति minute multiplied by thousand upon V cos phi multiplied by L multiplied by fibre compaction. इसमें जो वी होता है वो average speed of Donelly chute है। अभी आपको बताएंगे कि एवरेज स्पीड Donelly chute में कैसे निकलती है, उसका आगे फार्मूला आएगा। एल जो होता है length of roller, fibre compaction की वैल्यू होती है 50 टू 85 केजी प्रति मीटर क्यूब, कांस्टेंट होता है। और कॉस फाई को इसका फार्मूला आएगा वन बाई टू ब्रैकेट में one plus W naught by D. D हो जाएगा dia of under feed roller और डब्लू नॉट होता है work opening of under feed roller. <clears throat> Work opening ये हुआ, जैसे हम setting जब निकालते थे तो जैसे मिल की setting होती है, जी आर पी एफ की setting होती है, वैसे अंडर फीड की भी setting होती है। ये वहाँ से निकल के आता है। इसका भी एक वीडियो आपको बना के हम डाल देंगे कि अंडर फीड की setting कैसे निकाली जाती है। तो डब्लू नॉट तो हो गया work opening of under feed. तो सबसे पहले हम कैलकुलेट करते हैं, जैसे वी आपको बताया था कि वी होता है, तो जैसे जी आर पी एफ की speed plus under feed roller की speed divide by two. G R P F की स्पीड निकलने के लिए इसका कांस्टेंट रहता है, ये जैसे वन बाई वन पॉइंट टू से वन पॉइंट फोर तक वेरी करता है, multiplied by surface speed of mill roller. Under feed का वन पॉइंट वन ये फैक्टर लगता है, multiplied by mill surface speed. तो फिर सबसे पहले मिल, मिल की सरफेस स्पीड निकालते हैं। सरफेस स्पीड का फार्मूला पाई डी एन। जैसे मिल की साइज चालीस अस्सी की है, इसको एम एम में यदि करते हैं तो ग्यारह सौ दो हज़ार एम एम, डाया हो गया वन पॉइंट वन मीटर, और आर पी एम हमने ले लिया मिल का, चलिए फोर पॉइंट जीरो R P M. मिल की सरफेस स्पीड निकाल दी पाई डी एन, पाई हो गया three point one four multiplied by dia one point one multiplied by four, ये हो गया आर पी एम।
तेरह दशमलव आठ मीटर प्रति मिनट। अब जीआरपीएफ की स्पीड चलिए one one point four multiplied by इतना ले लिया, और अंडर फीड का one point one multiplied by surface speed of mill roller जो तेरह दशमलव आठ आया, इन दोनों की स्पीड निकल गई। तो एवरेज स्पीड निकल के आती, जो जीआरपीएफ की स्पीड निकली और अंडर फीड की स्पीड निकली डिवाइडेड बाई टू, सत्रह दशमलव पच्चीस मीटर प्रति मिनट। अब कास फाई को कैलकुलेट करते हैं। कास फाई का फार्मूला हमने आपको बताया था, वन प्लस ब्रैकेट में है, वन बाई टू पहले लिख देंगे, फिर ब्रैकेट में one plus W naught by D. तो ये देखिए डब्लू नाट ये तीन सौ सत्ताईस ये है, चालीस अस्सी की मिल है। <clears throat> यहाँ पे आता है W naught point three two seven, चूँकि यहाँ तीन सौ सत्ताईस एम एम है ना, इसको मीटर बदल लिया, चूँकि डाया भी हमने मीटर में ही लिया है वन पॉइंट वन। यहाँ से कास फाई कैलकुलेट करके point six four eight six आ गया। क्लियर। अब जो भी वैल्यू है हम ये फार्मूला में पुट करते हैं। फाइबर प्रति मिनट आपको मान लीजिए टी सी एच, कितने टी सी एच का प्लांट मल्टीप्लाइड बाई कितना आपका फाइबर परसेंट केन है। देखिए तीन सौ बयालीस टी सी एच और पंद्रह परसेंट के लिए यहाँ तीन सौ बयालीस T C H multiplied by point one five multiplied by thousand upon sixty, चूँकि मिनट में करना है तो उसमें कैलकुलेट करके सिक्सटी आ जाएगा। Cos phi L fibre compaction, यहाँ पर ये सभी वैल्यू जो है पुटअप कर देंगे। फाइबर कॉम्पैक्शन देखिए आपका आया था point six four eight six, सत्रह दशमलव पच्चीस आया एवरेज स्पीड। एल हो गया है दो मीटर रोलर की लेंथ लेंथ और फिफ्टी फाइव फाइबर कॉम्पैक्शन ये जो हमने कांस्टेंट जो आपको बताया हुआ था। ठीक, यहाँ पर इसको पुट करेंगे। पुट करने के बाद में देखिए six nine five M M इसकी ओपनिंग निकल के आ गई। ये चीज़ आपको क्लियर हुआ। यही होती है Donelly chute की सेटिंग का यही फार्मूला आता है। और इसमें जो आपको एक चीज़ और हमने बताया हुआ था कि अंडर फीड रोलर की सेटिंग जो ये तीन सौ सत्ताईस जो आया हुआ है, इसका भी आपको एक वीडियो बना के हम डालेंगे कि तीन सौ सत्ताईस कहाँ से आया। ये भी हमने फर्स्ट मिल का ही लिया हुआ है, चालीस अस्सी का ही रोलर है, बयासी सौ टी सी टी का प्लांट था। हम्म, तो इसका भी आपको वीडियो बना के डालेंगे। तो इससे आप Donelly chute की सेटिंग निकाल सकते हैं इस फार्मूला से। आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें, और कोई भी क्वेश्चन हो उसको कमेंट बॉक्स में डालिए, उसकी हम वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। Thank you.